मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ आज का जो खेला है वो खेला मोही लैक में पूनम जोशी और एक नाया नाम जुड़ा है मनिशा आज इस खेले में एक नाया नाम जुड़ा है मनिशा और एक नाम में लेना भुल गया रेखा तो आज का खेला शुरू करने से पहले अच्छा आज का खेला शुरू करने से पहले मैं पहले कुछ इंफरमेशन दे देता हूँ एक मेंज रुको आज का खेला है वो खेले के जितने भी किरदार अभी मैंने जितने भी किरदार बोले वो सारे किरदारों को आप अच्छी तरह से जानते हो अच्छी तरह पहचानते हो लेकिन आज बहुत सारी नई इंफरमेशन सामने आई है कि यह इंफर्मेशन को हम लोग जुटला मत सकते हैं यह इंफर्मेशन आग यह गिरा हुआ इंसान को मैं इंफर्मेशन टैटर जाए पानोडी बाई जाय बोले की पनोडी बाई जाय बोले की फालो अलो है है जाय बोले की तो आज के आज का जो खेला होने वाला है वो खेले के अंदर वो एक नाय किरदार जोईन हुआ है जिस किरदार का नाम है मनिशा जितनी भी अभी थक इंफोर्मेशन आई है वो इंफोर्मेशन के चलते मनिशा नाम की कोई लड़की है जो लड़की की जो लड़की की सबसे पहले और न्यूड वीडियो वाइरन की गई थी सुत्रों के अनुसार मुझे ये इंफोर्मेशन मिली है कि ये जो मनिशा नाम की और थे ये और और स्कीनी लेक में ये दोनों कभी अच्छे दोस्त हुआ करते थे दोनों के अंडर कोई गपा गप चपा चप हुई तो वो गपा गप के चलते लेक में ने ये मनिशा की सबसे पहले ये न्यूड वीडियो वाइरल की थी अब इस बातों में कितनी सच्चा ही है वो सारी चीजे हम लेक में से जानेंगे तो यहाँ पे जितने भी वीवर्स बैठे हुए कहानी में ट्विस्ट आया है तो मैं चाहता हूं कि लेक में को लाइव शेयर की जाए प्लीज और देखो जंता-जनारधन से हम यह कहना चाहते हैं कि यह एक पिक्चर चढ रही है यहाँ पे कल आपको कोई बंदा सही लग रहा है तो वो आज आपको गलत لग सकता है और आज जो गलत लग रहा है वो कल जहीं लग सकता है तो यहाँ पर जो पनोडी भाई बैठे हैं वो दोनों पक्च की बात सुनेंगे वो कोई decision नहीं ले रहे हैं वो दोनों पक्च की बात सुन रहे हैं समझ रहे हैं इसके बाद हम लोग decision लेगे तो ये पहले ही clear कर दे रहा हूं सब को तो लेकमे को live share की जाए और लेकमे के साथ-साथ जो पुनम जोसी थी जिसकी live कल चली थी वो live उसने जो चलाई थी उसके उपर भी आज बात होगी क्योंकि कल मैंने promise की थी कि वो पुनम जोसी की जो बाते है वो सारी बाते सुनी जाएगी और उन लोगों को समझा जाएगा लेकिन आज ये नही information आई है मनी सा नाम की लड़की की तो ये मनी सा नाम की लड़की जो है उसकी सारी information सायद ये मैं मानता हूँ कि ये मोहिच चुदान के पास है ये सारी information तो स्कीनी लेक में मोहिच चुदान रेखा जैसवाल स्कीनी लेक में और ये दुसरी लेडी क्या नाम है उसका पुनम जोसी इन सब लोगों को लाइव शेयर करो यहां पे साइद मोहिट चोधरी आ चुका है मोहिट चोधरी के मैंने देखा मुझे कुछ लोगों ने लाइव शेयर की बाबा मोहिट चोधरी के ऊपर खून सवार हो चुका है वो बंडा गंबंड लेके निकल चुका है किसी को मारने के लिए लेकिन अभी तक ये घुला सा मत हुआ है सुत्रों के अनुसार कि ये एक्चुल में किसको मारने के लिए निकला है अगर पब्लिक बहुत ही एक्साइडेड हो रही है नीचे मोहित चौधरी को मोहित चौधरी की आखों में जो गुसा है एक में अफिसियल अंडर इसकूर मोहित हां मोहित यहां पर आ चुका है कि मोहित को मैंने अड़ किया है अच्छा मोहित भाई तुम किसको मारने के लिए निकले हो अभी कभूलपुरी तुम्हें काशन दी थी मैं पहुंच गया बस तो तुम्हें कपिल पूरी ने लोकेशन दी थी वहां पे तुम पहुंच चुके हो वहां पहुंच कर रहे हो कि हमारे सुत्रों के अनुसार तो यह इंफोर्मेशन मिली थी कि तुम किसी और बंदे को मतलब के कोई लाइव पे तुमारा कुछ जगड़ा हुआ उसको नहीं नहीं उसे कफिल पूरी ने भेजा है भाई उसे बुला लो जराइड कर लो और कफिल पूरी से भी कहा देना कफ लो जराइड करना चाहता हूं सबसे पहले के लाइव में प्लीज गन बन मत दिखाना मेरी लाइव में वन्हा मेरी आईडी राइट अवे उड़ जाएगी ठीक है एक रिपोर्ट लगेगी मेरी आईडी उड़ जाएगी एक ही मिनिट में तो प्लीज आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि जोस में आके आप गन मत दिखाना प्लीज ठीक है क्योंकि यह आईडी से जो खेले चलते है यह आईडी बहुत इंपोर्टन है आपको भी पता है आपको न्याय दिलाने के लिए यह आईडी बहुत जरूरी है के और मैं इस घूल attendant है और मैं आपको लाईफ पे अचाहता हूं मैं आपको नीचे गिराना नहीं चाहता हूं तो प्ली जोस्ब में आके आप गण मत दिखाएड है प्लीज ठीक है तो यह चपिल पूरी ने मतलब आपको चपिल पूरी के बंदे लोग मिलने आ रहा है या चपिलपुरी खुद मिलने आ रहा है किसी और को भेज़गा ए वो टहले इंसे इंसे मिड़ो गाई अठाइं उनके लॉंडे लबाडे मिलने के लिए आ रहा है आप उच्छा सब्चा तो अभी आप कितने लोग निकले हो घर से अच्छा लेकिन यार तुमारा जगड़ा तो मोहित चुदान से है तो फी यह कपिलपूरी का क्या मतलब है यह इसको भी पता चल जाएगी इसका पैसा रखा रह जाएगा एक करोड रुपा दे देगा उनका विराट भाई का एक करोड का कर्श्दार है न तो आपके पास यह विराट भाई भी आयों घाइं नहीं वह तो यार भीए बहार है वो तो अच्छा तो वो विराट भाई आपके पास नहीं आयों नहीं वो राइट तो भी आड इंडिया से बाहर है भी अच्छा तो कुछ इंफरमेशन ऐसी मिली है मोहिद भाई कि आप किसी मनिसा नाम की लड़की को जानते हो नहीं देखो अच्छा मैं पनुरी बाई मैं इनको ब् डिटेल आई है गुप्त सूतरों से उनका कहना यह है मैंनों से पूछा कि भाई आपने इनकी लाइब क्यों दिखाई इनकी जो भी लीग्ड वीडियो है क्यों दिखाया आपने तो उनका कहना यह है कि साइनी लेक्मी ने कोई मनीशा नाम की लड़की का पहना न्यूड व यहां पर आज मोहित मदान लाइब पर आएगा क्योंकि जब वह देखो यहां पर आज मोहित मदान का पक्स रखा जाएगा यहां पर निपक्स से कोई नहीं होगा मोहित मदान की जो बाते है वो सारी बाते रखी जाएगी तो मोहित मदान को लाइव शेर की जाए प्लीज पांचे दिन उनको रूप जाना चाहिए यह देखो यह देखो देखा पने मोहित मोहित चाचा इस नाम लेकर बोल रहा आईडी से आ रहा हूं पिर यह आईडी आईए फेक आईडी अच्छा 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 ठीक है तो यहां पे मोहित मदान का आप है मोहित मदान आके नहीं रहा लाई पे बाबा फोन करो उसको अच्छा मुझे अभी एक अपडेट मिला है कि मौहित चोधरी तुमने मोहित मदान को ब्लॉक किया है तुम दोनों जब मेरी लाई पे आओ तो तुम दोनों एक दूसरे को अन ब्लॉक किया करो यार यहां पर टाइम खराब होता है यह तीन दिंचे मैंने पुसब नहीं लगाए तुमारे चक्कर में कि मोहित मदान को अन ब्लॉक कर जो उसने मुझे ब्लॉक कर रखा है तो यह उसने मुझे ब्लॉक किया है आप एक मिनट नीचे जाना फिर से आपको एट करते हैं प्र artık करें कि मोहित मदान आपने मोहित चोजरी को ब्लॉक किया है आप उसको अन ब्लॉक करिए और और नीचे लाइब में नहीं तो कमेंट करिए मोहित ब्लॉक करिए अपने ऊसको मैंने life share की है आ चुके अच्छा और मोहित चोधरी को unblock करिए आप मोहित चोधरी को unblock करिए ऐसे नहीं होगा जब तक आप लोगों की बात खतम नहीं होती एक दूसरे को block unblock मत करिए मोहित डॉट मदान नाम है ना हां मोहित डॉट मदान डॉट ट्वेल वन तू बाब मोहित बैव वो ला मोहित अबी तक लाई पे नहीं आये बाबा इतनी देरी नहीं सही जाए गिया यहां पे मोहित ओ मोहित लाई आ मदान म अतना डा अधर नल माइं च्वल नहीं सटीन में आप नहीं ड्रैव इन ब्लॉट अब ब्लॉक किया और भी अभी एक सेगू पहले पापप वह हो आव एक सेगंड पहले ज संहिए आपको ब्लॉक किया है अरे उसने मुझे पहले ब्लोक किया फिर मैंने इसको ब्लोक किया अब करूख अब सबसे पहले तो यह चीज़ कही सबसे पहले तो कि सारे कह रहे थे कि मैंने लाइफ भई मैंने उसकी वीडियो वारल हो रही थी मैं आपके साथ ही बैठा था यहां मेरे को तो पता नहीं था तो मैं आपके साथ हम आपके कोई इलजाम लगाने या आपको जूटा आरोप लगाने के लिए नहीं बुलाएं आपको पनोडी भाई ने बुलाया है तो आपकी बातों को सुनने के लि पनोडी भाई, सुनो, सुनो, पता है क्या है? एक इजद उती है किसी की, अगर हम नंगी ऐसे बैठे हैं, तो अगर हमको किसी नंगा किया तो हम भी किसी को नंगा कर सकते हैं, बाग कि मैं यह नहीं कहूंगा, शाहिनी गलत है, लेकिन तुम ने मेरे को पर इल्जाम लगाया, शाहिनी को भाईता, मैं ने बागम। तो उससे पहले उसकी लाइपे वीडियो चल रही थी, खीक है, तो मैं कैसे वीडियो बाइल करूँ जब मैं तुम्हार साथ ही बैठाथ हूँ और तुम्हार से इदर तो उधर हुआ नहीं, और उन्हें की आपस की इसमें आपको वो भी आ जाएगी, एक मिड़ों को मैं अन ब्लॉग करतो ना अ उसके बाद मैं आपको बकायता सबूत दिखाऊंगा और कैसे क्या हुआ वो भी दिखाऊंगा, प्लस मैं बहुत कुछ मेर पास है, बहुत कुछ मेर पास है, लेकिन मैं फिर भी लड़की की बे जाएगा, मैं सरफ आपको यह दिखाऊंगा, कि गल्थी किसी कर भी होती है, गुस्ता किसी को भी आता है, अब बहुत कर रहा हूँ, उसके सामने तुम सारी चीजे दिखाऊ, प्लीज मैं यह चाहता हूँ, उसको आपको आपको अगा हाँ, एक मिड़ोग करूँ नहीं हो तो उसको अनब्लोक कर तो आप दुबारा जाता हूं हाँ ठीक ठीक हो तो भई देखो यहां पर बाबा को आज फोन किया था मोहित मदान ने मोहित मदान ने ये बोला कि मेरे पास बहुत सारी इंफर्मेशन है जो मैं मैं बोलना चाहता हूं मैं लोगों को सच्चाई बताना चाहता हूं तो यह देखो जब खेला होता है तो दोनों साइड की सच्चाई सुनी जाती है दोनों साइड के बायान को रखा जाता है और उसमें से फिर पपलिक डिसाइड करती है कि कौन उठा है वो यहां पर मैं कोई जज नहीं हूँ ना तो मैं कोई वकीर हूँ ना तो मैं कोई चपरासी हूँ बट यहां पर जंता की अदालत चलती है तो नीचे जंता कॉमेंट करती है कुछ जनता ऐसी होती है जिनको लगता है कि मोहित मदान के साथ गलत हो रहा है कुछ जनता को ऐसा लगता है कि वो लैकमे के साथ गलत हुआ ठीक है लेकिन पहले सारी बातों को सोचो समझो जानो उसके बाद तुम लोग डिसीजन पे पहुंचो सालों यहां पर किसी की जिन्दिकी का सवाल है वो बंदा गन लेके निकल चुका है उसके पास पांचे लॉंडे बैठे हुए कार के अंदर उसके सर पे खून सवार हो रखा है तो नीचे फालतु की कॉमेंट मत कजो पहले सब लोग सारी बातों को सुनो आराम से और उसके बा किसके लिए है किसके नहीं लिए है उसकी इंफरमेशन मेरे पास नहीं है वो बंदे ने बोला है कि चपिल पूरी ने एक बंदे के एक करोर रूपिय मतलब के ले लिए है अभी तक वापिस नहीं किये है उनका जो सट्टे का बिजनेस है वो सट्टे के बिजनेस को चलते उ उन दोनों के बीच में कुछ पैसो का हुआ होगा लेंदेन, अब पता नहीं है वो लेंदेन क्या था, क्या नहीं था, वो बंदा कौन है, क्या नहीं है, मुझे कुछoku नहीं पता है, लेकίν मोहित चोधरी ने बोला कि loneliness पूरी ने एक करोर रुपय किसी के लिए है अभी तक लोटाए नहीं है तो मोहित ने अब साइब दोनों ने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया लगता है तो यहां पर का गया वो अच्छा यह ब्लॉक अन्ब्लॉक तो कर दिया मैं एक चीज़ और पता देता हूं भाई जब तक हमारी लाइफ चलेगी और अगर आप कंट्रोवर्सी से जुड़े हुए हो तो आप अपनी लाइफ नहीं चला सकते हो वन् लाइफ चलाने के लायक नहीं रहोगे तो मोहित चौदरी तुम अपनी लाइफ बंद करो मोहित चौदरी को कर जाके उसकी लाइफ में कमेंट करो वो अपनी लाइफ बंद करे जब तक पनोडी भाई की लाइफ चल रही है वन्ना अगली लाइफ नहीं चल पाएगी उसकी यह कोई बात होती है क्या हो यह कोई बात होती है क्या हमारी जब live चल रही है आठाज वो लाई पे नहीं आए अब जांग जो मैं यहां पर मेरा टाइम दे रहा हूं मेरी एनरजी वेश्ट कर रहा हूं मेरा बहन्च ओढ़ा है भी यह लोग अपनी लाई चलाते हैं बैं क्या बात है ये आप दोनों मोहित आगए हैं दोनों महीत आगए है पनोडी भाई तो ओध मदन को ले लिए तो अड़ी में वाय पर प्लेस में हूँ आप प्लेस में हो तो है कहीं पर आज आप इस समय पर बॉडी भाई के लाए पर बैठो गे वावा मैं आपको बता देता हूं मैंने लाइव इसलिए चलाई है यह चाप वाले की दुकान पर मुझे आने के लिए बोला था ठीक है मैं मैं इसलिए आया हूं मैं एक बर यह इन फोन देना चाथा था यही चाप वाले की दुकान है ना वो चाप वाला लिखा है ना है पर पापा नहीं कर दो है जो इसको यह बात तरह चुप चर बात कर शेयर चुप बात वर बसकी बढ़ देधू यह बीना बात पंगे लेधा और युप ना के मुझा लाइव एक लिए तुषा कि में पार नीचे जाओ आप कि अगर तुमने हाइड किया तो अनहाइड करो यह उपर टोड़ी अपाइड बाइड वाइड बाबाब मैं अच्छे जा रहा हूं और सके बाद मैं आपको दिखाता हुआ अरे आप लोग क्या कर रहे हो यार अच्छल भूड़ी जी मुझे यह दिखाना था कि मैं उस चाप वाले की दुकान पर हूं यहां कोई नहीं पहुचा इसके पापा का ओठीक है और हम और हम मैंने इन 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 तो पूलना मिन अप्छा थीक है ला मेरी बात करवाएं तो को ने हैं कि यह तो सही में पॉंच आएंगे आए तो नहीं अब किसे मिलें जब कोई आए नहीं तो यह कितने दूर से आए वह इस लोकेशन में मेरको बंदरा के 20 मिन लगती हैं नहीं तो कितना दूर है यहां से जाए होगा कम से कम मान के चलना बार तेरा किलो मिटर होगा तेरा किलो मिटर होगा मतलब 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 से गाड़ी से लग जाते हैं 20 मिनट अच्छा अरे चलो आप अपने लोकेशन पर टिके रहो यहां पर लाई पर बैठे रहो उसको हाइड किया यह अन हाइड किया है वह बात करो वहां क्योंकि वह यहां पर आ नहीं पर दिखा देता हूं यह रहा ठीक है को यह मेरी आईडिया है है मोहित मदान को खोले आप सर्च करो मुहित मदान अप्सैशन का भाई उसको नहीं यारा आप रिखा जैस्वाल किया यह यह देखो इसने मुझे उनको ने कुछ नहीं किया आपने ब्लॉक करकर के रखा हूं थुछ नहीं वह इसा दिकत नहीं हो बाई भी वूलाइब अप्र काम करो आप रेखा आप जैसौाल की आटी से आजाएये रेखा जैसौाल की आईडी से आजाएये तक याप पत्चीस सो लोग बैटे ही यह मजाक नहीं चलेगा यार किसी की भी लाइब से आजाओ कि आई डी से एक बदमास तो तुम्हारा नखडी निकल गया मोहित मदान जी मैं उचाप वाले के यहां खड़ा हूँ और भगवान की दुआ से सिस्टम बहुत ठीक ठाक है भगवान की दुआ से ठीक है और उसे कह देना अब मुझे कोई लोकेशन ना दे मैं लोकेशन पर नहीं जाओंगा थीक है आप लोकेशन मत देना मुझे आदा गंटा लगा है मोहित मदान बैस में नहीं नहीं हो कि मैं अपने भायों को बार बार परेशान करूंग है आज के जमाने में किसी के पास टाइम नहीं होता है फाल तो मैं यह लोकेशन पर पुलाना अफिर नहीं है नहीं यह कह रहे हैं तु तुने तो फागल बना दिया भई मुझे वाले थे लेकिन अब क्या करें साला कुछ हुआ ही नहीं तो अब क्या करें लिए आपनी लाइव में खेल दिखाता अज अपनी लाइव में खेल दिखाना था जो अपनी लाइव में भी मत करना वो नहीं तो दिकात हो जाती है इंस्टाग्राम की तरफ से जित्कत हो जाए. मेरे जो तुम्सानर कुषी पढ़ी है यह जो रेगा यह बात तो लिखे लिए लोगा थो अ अ कै अजया है जा मैं यही तो क्रा रहा हूं मेरे नम थोड़ा से यू है बस अब आप अब आप नोड़ी भाई वो नीचे आगे मुहित मदान आप अब अब आपने रख लॉक किया था इस बंदे ने ब्लॉक नहीं किया था वो लाइब दिखा रहा था आपकी तरफ से प्रॉब्लम थी ओंध मदान अब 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 कराब रहेगा सब्सक्राब हो जाएगा इसको बलाई लूँ लड़की को अचा पहले वह पॉंट बताई एक पॉंट था आपका आप इनको बताई पनोरी भाई को आप इतर्यां दीजे फिर उस लड़की को दॉलाई प्र पाइट बताई है हाँ हाँ हा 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 ह सामने खाहिए को जब ही तो ऑनोरी गूमर उद बेड हो इस्पीकर करतेजिए टंव नहीं सुन थे ガिंह नहीं इन मताइव पेले तो मेरे पेकल ये जाम लगाया गया था मैं कल से बाशनु खरूगढ दो कि बाल तुमने इंचे गở दिया ख्यंचे कर सोट वितन race . मतलब इसकी our first फहली बात तो मैं लाइपे बैठा था और उसकी जब लाइप चलाई गई तो मैं तुम्हारा लाइप बैठा था ठीक है और दूसरी बात जब hen झाम जब नीचे गया तो मैं उसकी लाइप पー पर जोड़े उसने कहा कि हम लाइब नहीं बंद करेंगे हम उसकी वीडियो दिखाएंगे मैं अपने बच्चों करो तुम्हें अपने बच्चों करो अगर यह तुम करोगे तो तुमारे घर में मावेन है यह बात मैंने बारा सो लोग बैठे दे माँ उन्होंने देखा शाय तुमने भी दूसरी फोन से देखा होगा तो यह वीडियो यह हमारे घर इंसान के भाइस पास होगी जो कल की वीडियो है को कि इनको सारा पता आता वीडियो कहां से निकलते क्या निकलती है तो मैंने उनसे यह पूछा उन्होंने वीडियो बंद करा दी मैंने का तुमारे म दो काल रात को 11 11 बजे गालिया दी अफने लाइप बिठाके किनरों से तो मैंने इसलिए उसकी लाइप चलाई जाई उसकी वह चलवाईए मैं एना उस राराहांतर वी बश्चक्तह रही लए वी पास एके वाष थयु बनुटने परेशिंस ठीक है मेरा उसके बादक वां मेरा प्रस्ट मे ता कल की वह जो आ व्यूफ नोगों के पास सायनी लेकमे कि वह वीडियो आई कहां से आप उसके बारे में बता रहा हूं उस लड़की को बुलाओं या मैं को पता क्या मैं देखो मैं उसके बारे में बताईए पहले आप उसके बारे में बताईए किसके लड़की बारे में वीडियो के बारे में वो वीडियो आई कैसे वो वीडियो ऐसे आ इसका नाम है मनीशा उसने इसकी वीडियो वाइरल की थी आज से एक साल पहले एक साल पहले उस लड़िकी ने वीडियो वाइरल की थी वो इसलिए वाइरल की थी क्योंकि मनीशा नाम की लड़िकी की वीडियो वाइरल पहले निूड शाइनी ने वाइरल की थी और वो भी प् वो सही है यह जूटा इंजाने देखो मैं पुरूव दिखाता हूँ अदी मेरी सद्दाम से बात हुई उच इसने त्यागी त्यागी ने वो करी है मेरे पास उसने बोला कि मुझे साइनी लेकमी ने गाली दी मैंने इसलिए वाइरल करी अब उसको नहीं पता था कि साइनी ल एक साल प्ले करें तो युक के ऐट करने वो यह यह कहरें है वीडियो वीठी कैसे पहले वो यह पूच सरिए है वो यह कहरें आई क्लकी बात तो यह पुचरें वह वो यह नंही कहरें है वो यह कहरे है पर पहले बीडियो आयां कि न गणुम्हारी गल फ्रेंट को फोन करके बुलारो लाइप पे प्लीज और उसके बाद वो उस लड़की ने और कल की बाद सुन जो कल उस लड़की ने बोला ना जो कल उस लड़की ने बोला वो बंदरा सो लोग उस उसने आपने कहा कि मैं आपने बच्चे कसम खाती हूं कि मैंने लाइव जानके चलाई है क्योंकि उसने मुझे गालिया दी रेखाजय तबOnly एक परखेश रहा है और वह लाव रिकोरडिंग वह लाएव रहाधी में पास होगी तो किई हर किसी के रॉकूर्डई थे इनको सारा इता है किους इंस्टाग्राम का हममें तो के गवाधी, इसे ऐड यह वंदे की दी रिकॉर्डिंग नहीं रहती है नहीं रहती है अपने आधा आ जाती है आधा आधा यह सारी चीजे मैंने देखा है सब्सक्राइब मैं मैं मोहित मदान के सामने प्रूफ दिखाना चाहता हूं पहले वो दिखा देता हूं फिर मेरा फोन स्विच ओफ होने वाला है मैं इसका चार्जा नहीं रहा है था हाँ हाँ कमेंट बंद कर दीजे पनोडी भाई इस अधा कॉ यां कै लो ही चाचा लैकमी वाली आईडी से आ रहा हूं ठीक है इस यह लाक wij की फड्री आईडी ना इसकी जिंदगी खराप कर दोंगी मैं एं प्रेज माइड़ के अँख थिक है इस से इस से मेरे मेरा सिकू लेेकिशन जब दी है कि आपकी ऐड़ी से आप उनको कमेंट कर रहे हैं और साइणी लैकमी को गाली यक में जाईक में लेकमी अभी अब युद को यह इंगा और उस लटके को गाली जिस लड़के ने के वीडियो वैरल करें अच्छा वागी चीज वह अफूज कर ले रहा हूं मैं उसकी भी रिकॉर्डिंग ले रहा हूं उस लड़के ने मुझसे कई भाईया मेरी किसी से दुस्मानी नहीं है मुझे मोहित मदान की वाइफ ने रेखा जैसवाल ने गेम खेला पूजा को ग्रॉड में लेके आई और उससे गाली दिलवाई लेकमी को ठीक है उसने मुझ लड़के ने एक ही चीज बोली है जिस लड़के ने वीडियो वाइरल करी है कि भाईया मैं मैं आपको कसम खाता हूं मुझे जब नीचे से गाली मिल रही थी और मैं उसने कसम भी खाई है बोला अल्ला की कसम कि मुझे नहीं पता था कि यह फर्जी आईडी है जब गाली प सुनो मेरी बात अब तुम भी सुनो मेरी बात बाबा आप आपने पूरी जिंदीगी रेखी आप बच्चे तो हो ने रोटी और चोची नहीं गहते मैं लाई पे बैठा हूँगा क्या अगर चुम मैं लाई चला रहा हूंगा तो मैं यह काऊँगा क्या कि मैं दूसरी को आता हूं को भाता है तो अपनी बेस्ति आपनी बैस्ति में क्यों अपलों अगर में को कि दूसरों की लित पर आता हूं Him ये में आपको अपना दिखाई हैं में जो अब कुछ ना दिखाई हम पो तो मुझे यह बताओ इसमें उसकी आइडिय कैसे आगी मुझे तो पहले यह बताओ चलो तू पहले इस बना गड़ा हुआ है अब गंडवे तू मुझे बढ़ करता तो मैं किसी और की देखता हूं अगर तू किसी और इड़ करता हूं अगर मैं किसी के लाइड पे नहीं होना चाहता हूं तो मैं थक चुका हूं तो भाई मैं किसी ऐड़ी देखता हूं इसलिए फेक आड़ी बनाता हूं तो मैं देखता हूं इसमें तो मैं देखता हूं इसमें तो मैं देखता हूं इसमें मैं तुम्हें ही कि बोला कि आपका नाम लेकिगी चच्चा मैं लेकमी की अपनी वाली आईडी से आता हूं एक क्लू देखो अपनादी जी आप पुट्या तो हार कोई इंसान होता है मैं गाली नी देरा बाबा इससे बोलो मेरे मेरे बड़े बाई बैठे हैं गाली मती मेरे पर इबादा रखिये दोनों पाश्य खेले की मरियादा बनाई रखिये बहुत बड़ी-बड़ी दुचे बैटी है तो खेले की मर्यादा बनाय रखिये हाँ बही मोहित बोलो कि आप छोटी छोटी सी रगण देखो लाइब में चलो तुम जब तुमें डर नहीं दरा दो कि युए कि सको कि मैंने आज तक मेरी अपनी परसनल रुस问 ज़िए 2 अवय होई नहीं से पनी आध़र करने दी ना किसी होने दी और ना करने दी मेरे स कि मेरे सामने उसकी वीडियो बार vibration ले इसलिए तक 5 शूम पहले मेरी उसकी बहुत ही गंदी रड़ाई हुई थी, मैंने उसके तब वीडियो बारण नहीं की थी, आप बताओ, और अभी तो मेरा उसके कोई मत्मा भी नहीं है, आप बताओ, जब आज से, शे मिने पहले मेरी उसकी कुदगी रड़ाई हुई थी, जब मैंने वीडियो बारण ना करी और ना हो ले दी और जी जिसके लिए बाइचा चलती थी, तो मैंने उसको मना करता था, तो मैं आप भी आप बता, वो लड़ाई ऐसी नहीं थी ना, वो लड़ाई ऐ इत आज सोढ़ाई ना, वो लड़ाई एसिती व लड़ाई ऐसी थी, नदगी वीडियो लड़ाई चीए, अब भी लड़ाई थी, तब लिए अन। महले ने तो ले मेरी तो ले तो चुलने अप बलने नहीं देसा हो अपनी गंटवा है, आपले ने ले डेरा । उन्ने प् किसी ना फेकाइडी से उसकी वीडियो इस पेकाइडी से उसकी लाइप पे अपनी लाइप पर कॉमेंट गर दी और यार एक तो चुप तो जा सबसे बड़ी बाबा कॉमन सेंस की बाद तो यह यह आप इसने बड़े हो जब कोई बंदा नी तेसे मैसिज लिखेगा वो मेरा अगर कोई मेरे साथ होगा अगर आप मेरे साथ हो तो मुझे बोले कि मैं फेक आईडी से आ रहा हूं और यही एक आईडी मेरी लाइप पे आई थी और यही जो शाइनिलैकमी की फेक आईडी मेरी लाइप पे आई थी वो लिख जा रही हूं कोई मुझे बचा लो मुझे में मरने जा रही हूं और मैंने देखा मैंने तो फेक आईडी है क्योंकि रियल आईडी से तो मैंने इसको भॉक कर रहा है तो फेक आईडी तो फेक आई नहीं सकती अनुरी भाई मुझे लगता है इस कंट्रोवर्सी में किसी रेंडम व्यूवर ने कुछ मजे ले लिया है इस तरीकी से चाल चलके अब बात तुमारी सच है लेकिन वो जो लेक में कि किसी ने फेक आईडी बनाई तो वो फेक आईडी जिसने भी बनाई होगी पूनम जोशी का सपोर्ट क्यों कर रहे हैं नहीं कि पूनम जोशी का सपोर्ट क्यों कर रहे हैं इसने पूनाम जोची से काम करवाया है इसने अबयो प्रोप्र हरता हूं अब मत बौल ना भाई आभ मोहीत मदान सच्च्चा यबताता हूं आभ इसने और मत बॉल ना आप बता बता चुप भू बता बता आप सच्चा यए सुनियो तो ने क्या किया जो तेरे बगल में तेरी गरवाली बैठी है ना इसने रेखा मेरे मेरे गरवाली बैठी है तो लाइक चला और मैं उसको करवा रहा हूं ये फिर बोला है बाबा इसे वह लो कि मैं चुप रहा है एक मिनटेश आप इसको शुन मेरी बात तेरी मां की चूत गंडवी बहुत विद्धी की तेरी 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 लिए वीडियो बहुत वारा लोगी ना तो भी एची पागल होगा तो बहुत प्तेरे जो तो बहुत बहुत वोद्धी थो अधारा वह लिए उस्ता मैं साथ दूँ थो आप दूँपी बात लाइन हो और मैं बाबाबा अगर अग्रें घृष्मौन का कोई पाषूर अपगे आप उसके ऊपर चड़ रहे हैं आप उसके अऊपर चड़ रहे हैं आप यसा पर विद्धा पीदी और तो तो यह यहार और पारावर वो बंदा गालि काह दे रहा है, आपकी पतनी बोडरी, अपनी पतनी को समझाइए आप उसके उपर क्यों चड़ रहे हैं आपकी पतनी क्यों घल दे रही है पीछे से उने हुप कर वाईए, क्या आपको औरत के साथ लेकराना है छानी आप बोलिये इसने पिर औरत क बताओ इस ने रेखा ने अपनी लाइव चलोवाई फ़ई शो रेखा ने कं लिए चलोई थे रेखा ने पुनम को फोन कीं आहिए कहना चाहती हो तो मैं तो तुम प्रूफ दे रहा हूं बात कहां है बात क्यां लेजा रही है और तुम तो कि इस बात कहे ला तो हमारे बसकी तो लक्की पनोनी बात है नहीं ठीक है मैं यहां पर अभी अपनी बात यहां पर चल रही थी कि यह वीडियो आया कैसे पहली बार तो लेक में आएगी तो पता चलेगा ना अब लेक में को मैं कब से बोल रहा हूं कि लेक मैं परूब दे रहा हूं तो मेरे सुन क्या रही हो यहां डिखाओ प्रूब दिखाओ मोहीं चौधरी आप थोड़ी देन नीचे बैठो आपका नेट घुम गया है नहीं तो प्र दिक्कत हो जाएगी लाइग रुख जाएगी और आप साइनी लेक्मी को बेजिए लाइग मै साइनी लेक्मी और पूनम जो को भी लाइग सेर करो यार साहनी और पूनम जोसी इन दोनों को भी लाइग सेर करो यार साइनी और Poonam Joshi Pooja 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 तो ही बैचिए Pooja तो ही बैचिए Pooja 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 Joshi Pooja Joshi Pooja Joshi 80 लो एक़ बर नपको सब परूफ दिखाऊँगा यही पर जाज़ता नहीं दिखाऊँ लो पर लो लो इक़र Pooja Joshi Pooja Okay Pooja जो सी एट जीरो हाँ यार कर लिया उसको आगी हाँ चोधरी तुम नीचे से लाइट देखना और फिर आपको भी उपर लिया जाएगा और फिर आप अपनी बात रखिएगा यह पूजा को एट तो कर लिया मैंने हाँ हाँ यही आइट दिया पनोरी भाई कि कहा रह गई आपकी पूजा मेरी पूजा काएगी बाबा जब नहीं आए तो आप देखो ना मैं तो आपने मनाई कर दिया आपके से सपोर्ट दिले तो भाई मैं तो अपना समय के कहा भी चलो कोई लेकिशन का अपने चुप हो गया में बात का थम अपने का मैं चुप हो गया मगर एक मिनिट आप में टाम लें एट का में दो बारलो तो जाए लेलिया उसको अश्यकर नहीं आरे या एडि उसकी मही है औरे यार मैं आट तो कर रहा हूं देखो नीचे लिश्ट में उसका नाम भी आ रहा है उसको एक बार नीचे करो ना यार नीचे करो उसको ना महां कैंसल कर दी मैंने उसका इंविचेशन मैंने कैंसल कर दी अब मैं फिर स्वेश को करता हूं एड फूजा फूजा जोशी एड जीरो आ जाओ भी फूजा जोशी एड जीरो एड किया एको मैं यह तो और यह तो टीनियोड बए लुका इसकी बगार जिए गडिक रीए लेकिन इसके घालिक रीके लेक्टिया लेकिन इसका इडेट अपडियोपड़ रगी उत वो निचे आज आ गरेवादिए ले बंड़ नेत्याकर फेर लग लोग ना शयाइद धिराजिए प्रेषिप के आएडे किस या मोम प्रेषित किया नहीं चिप किया है यह मैं देख लिए हो दूसी ऐने शब्द कीया है एंप उजय है यह पुझे निचे मेरी कॉमेंट कजो कॉमेंट के ऊचाओंगा पया है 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 निचे कॉमेंट का जो कि अरे कमेंट करो कमेंट करो पूजा जोसी मैं यहां सर्च करके तुमको एड़ कर रहा हूं मैंने तीन बार एड़ किया तुम है लेकिन पता मत है क्या हो रहा है यह कि यह तो फिर पूझातिये काम कर लाइव से चली जया फिर से लाइव जोईन कर रिफ्रेस्ट करके या मुझे एक बर अरे उसकी आइडी मुझे नहीं दिख रही है यहाँ पर उसकी कॉमेंट ही मत दिख रही है क्या करो पूजा पूजा अब ही तो एड हो गई जार देखो अब मोहित मदान को ले लिए पनोडी भाई एक मेरेच मोहित मतलब अब इस्टाग्राम को मुझे बोलना पड़ेगा क्या विंडो बनाओ अब विंडो होनी चाहिए अब बाई हां कंट्रूर देखो अब आए पहले सारी उसकी जो बात कर लो फिर वो लड़ीकी भी आएगी वो लड़ीकी अपना बात कर लेगी पहले जो इसको बात चल रही थी रात के समय हम लोग अब भी भी लाइव चला सकती हो लेकिन जब मेरी लाइव चल रही थी तुमने उसी टाइम क्यों लाइव चलाई ऐसा तो तुम्हें क्या हुआ कि तुमने उसी टाइम लाइव चलाई नहीं नहीं देखो मैं पहले रेखादी की लाइब चल रही थी हम वहाँ पे गई फिर मैं लेक मी की लाइब चल रही थी फिर महाँ पे गई फिर मेरे दोस्ते सद्दाम ने बुला कि पुना मेरी लाइब पर रिपोर्ट पड़ी है तो अपनी लाइब और फिर आपनी सिंग किसको किसका फोना सारी चीजे मैंने दो घंटा दिया है तुमारी लाइव को सिर्फ देखने के लिए मैंने तुमारी पुरानी लाइव भी देखी तुमारी लाइव रात को चलती है तो वहां पे ज्यादा से ज्यादा तुमारी लाइव पे होते है ज्यादा से ज्याद हद ले लो तौह दे़्सों यहादRO लोग कभी कभी हुणा तुम्हारी होते है असी लोग नबबे लोग ரाइट वहाँ पर वीडियो बार-बार तुम यह वोर रही थी के लाइव को सेहर करो और और करो और सेहर करो ठीक है तो सबसे पहले वह सद्धा सद्दाम नाम का जो बंदा है उसके पास ये वीडियो गई कैसे किसने उसको सेंड की थी वो वीडियो कोई एक फेक आईडी नाम ने वो वीडियो वाइरल कर रखी थी उसी में सद्दाम ने वो वीडियो मिली उसको मिली वो वीडियो हाँ तो फिर सद्दाम ने वो वीडियो तुम्हारी लाइव पे पर्टीक्विलर जब तुमने अब सब्दान सब्दान सद्दान जब एड हुआ तब उसने पहले बोला होगा ना कि बे मैं लेकमी की वीडियो दिखा रहा हूं या ऐसा कुछ दिखा रहा हूं तब जाके एज़ वोट्स तुमने लोगों को बोला के लाइव को सेयर करो, सेयर करो, हम लोग कुछ दिखाने वाले हैं, राइट? तो यह सारी चीजे करने के लिए तुम्हें किसने बोला था। तुमने अपने आप तो किया नहीं है, सबको सुनो, पूरे इंस्टाग्राम को पता है कि ये चीज तुमने अपने आप नहीं किया ह जूट मत बोलना पुना दोमारा ने किया मैंने किसले किया मैं क्या डाइप गई लग मिंकी लाइप पे मैंने शाध बार सौरी बोलके आई उसकी लाइप पे जाके फिर भी उसने च्छकों को बिठा के मेरको गाली दिलाई सब्सक्राइब मेरा किसी नहीं नहीं बोला जालने के लिए उसने मेरको गाली डी इचिक इनक्टे उस्ने मेरक小ár लेक्मी club को बिता लाव कली beleत गए लेक्मी की तरफ से कंली आपको गाली डी जब 2000 लक्मि अजिना में एक लाग्मी यह मैं मय PARC दी कि मुझे नहीं पता के लाभी को गाले डिया, बाई हमने किसी का कोई नाम ने लिया हमने किसी का कुछ भी नहीं कहा बलकि मैंने। यह एम बि давноने क्रहाइन डेree, व शुर अपनी यह एक मिड़ी लाइन धिया, मुझा रखीende मुझा items. आगिन किसी का फुइन लिया अगर उस लाइब बी लिया थो वह तो अभी आप दिखा दो अब तुम बात कर लो आप तुम बात कर लो मारे भी बैठी ती ने टूमारे पास कोई प्रूफ है जो लेक मी ने तुम्हारी लाहि चलने ज़ाने से पहले मेरे अब यह लाइप पे तो थी मैं लाइप यह लाइप पर बैठी ती जहां पर अभी बैठी ती यहीं पर बैठी ती ऐसी लाइप पर और मेरे को बैठे बैठे उसने मतलब 6-7 बार लाइप मी को सौरी बोलने के बावजूद भी उसने उस मतलब वह जो बैठी ती उनके सा मिर्ण का लिये नीचे करता हूँ निखके करता हूँ यह came to life share कि जाए क्यों कि या तुमने किआ क् प्रवाइब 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 प् अचिए अएन वाई अंडर इसको एक मिनिट में उसको घृटा हूं एक मिनिट में उसको कॉल करता हूं मैं ने उसको कॉल किया है अगया नीचे अद ने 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 आ गई यह वो इसने लिखा आट पनवडीजी पूरी पर तुम्हें कॉल कर दिया मुझे लगा कि अभी तक तुम लाइब पे नहीं आई हो बिकॉस के नीचे कॉमें नहीं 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 दिक्टा जनारदन के सामने कॉल किया है तो आपके उपर उंगली नहीं उठाई जा सकती पनोडी भाई वैसे भी मेरे पे कोई उठाई नहीं सकता मैं ऐसे कोई काम करता ही नहीं हूँ अच्छा असकी भी यह बंदी बोल रही है कि जब मेरी लाइव चल रही थी तुम मेरी लाइव से निकली उसके बाद तुमने अपनी खुद की लाइव चलाई तुम लाइव पे बेठी हुई थी वहां पे दूसरे दो ट्रांसजेंडर को तुमने एड किया था और वो ट्रांसजेंडर से तुम इनको गाली दिलवा रही थी यह बंदी तुमें बोल रही थी कि बड़ी सौरी मेरी गल्ती हो गई यह वो यह बात में कितनी सच्चा ही है? पहली बाद तो सबसे पहला पॉइंट अपका है कि आपकी लाइव के बाद मैंने अपनी लाइव चलाई कि ठीके मैं भी आपको ब्लॉग कर दूँगी बात खतम उसके बाद कल रात को मैंने नॉर्मल ही अपनी लाइव ओन की थी आपकी ब्रॉड से पहले तो वहां पर क्या हुआ हां जी अल्मूस मतलब हाफ एनार पहले ओन की थी तो क्या हुआ था कि मैं अपनी नॉर्मल लाइव चला रही कि मुझे किसी से कॉंट्रोवर्सी नी करनी थी मुझे कोई किसी का नाम भी नहीं लेना था तो हम अपना हसी मजाग कर रहे थे इतने में नीचे से कॉंटिनूसली कमेंट्स आते हैं तो कि अपना है तो क्या था कि मैं ने बिना मतलब अपने अप सुने मैं किसी को कोई गाली नी दी पनौडी जी उसके बाद मैंने सोचा कि मैं लाइव वाच करती हूं बट मेरे बास दो फोन भी नहीं है तो मैंने किसी और थर्ड परसन को बोला कि प्लीज मुझे लाइव दिखाओ उनकी उसके बाद मैंने अपनी लाइव एंड कर दी और मैंने उनकी लाइव वाच करी मुझे किसी और ने दिखाई उसके बाद वहाँ पे मैं देखते हूं तो यह वहाँ पे कनेक्टी और यह भी काफी गंदा गंदा बोल रही थी उसके बाद बट मेरा नाम किसी ने नहीं लिया था उस टाइम पे बट लोग कॉंटिनुसली बोल रहे थे क्योंकि उनका पूरा जितने भी हिंट है वो सब मेरी तरफ थे कि अब जो होता हो कर लो मै खुले आम गालियां दे रही हो तो मेरा नाम लेकर गाली दो मुझे फरक नहीं पड़ता यह वर्डिंग्स रेखा जैसे इसवाल की थी और एक लड़की और वहाँ पे आटी अल्का कथूरिया करके तो यह तीन लोग वहाँ पे बैठे थे उसके बाद मैने लाइव चलाई तुमसे कोई लड़ाई चगड़ा है अगर कभी भी हुआ हो तो तुम बताओ तो इसने बोला नहीं हुआ उसके बाद मेरी लाइव पर एक किंणर एड थी कोई दो किंणर नहीं थी और दो लड़के एड थे मतलब यह एड़ोगी तो एक लड़का था सिफ एक ही किनर थी वो इनको जब भी बीच में बोल डिखी ना मैंने उसको भी रोका है कि निम्मी तुम रुख जाओ मेरे को इससे बात करने दो क्योंकि इनोंने मुझे बोला कि लैक में इसे चुप करवा रही थी और उसके बाद में इनकी और मेरी प्रॉब्लम सौट हो गई थी कि ठीक है मैं अजके बाद तुम्हां को नहीं बोलूगा और मुझे पता भी नहीं था कि वो लोग तुम्हें गाली दे रहे हैं मैंने इनको यह भी बोला कि तुम्हें पता है कि उनका और मेरा कॉन्ट्रर्जी चल रही है और ये कोई fake नहीं है, ये real लडाई जगडा हो रहा है तो इन्होंने बोला, मुझे नहीं पता था लैक्ट में अगर मुझे पता होता तो मैं वहाँ पे जाती भी नहीं, मैं गालियां देती भी नहीं तो मैंने का ठीक है अगर आगे से कोई किसी को गाली भी दे रहा ना तो तुम वहां पे मत जाओ बस यह चीज़े होई थी और फिर यह मेरी लाइफ पे से नीचे चली गई थी मेरा इनका कोई लड़ाई जगड़ा था ही नहीं उसके बाद तो मैं आपकी लाइफ पे आ गई है पुने लिवाध अभर तो तुमको इनकी बात सही लग रही है हां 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 सही कर यह एक मेंदेख इतनद मैंने तेरे को छह साथ बार सौरी बढ़ा मैं स्वरी बोला सौरी बोला फिर जो इसमेरे को गाली दर्भी ने सर दो मैंने आपको यह बी बोला कि आ तुम दो दिन गलत नहीं बोलती थीक है तुमने कर जो भी कर रहा ना बट मैं यहीं बोलूँगे कि तुमने वह तीज अच्छी नहीं कर वाई ठीक है एक लिस्ट तुम यह तो देखते यार कि कोई फेक आईडी से कमेंट कर रहे है मैं मानती हूँ कि हाचए मैं मुझसे घलती हुई है क्यों मेरेको मेरेको भी सारी बोलक है जो मैं उल्टा गाली सुनूंगी और लिकी चीजा कर बार बार मैं वही गाली सुन रही हूं कर वही गाली तो से बात करूँगी, मैं और अधर बात किसी से बात नहीं कर रहे हूं। तो तुमने मुझे बोल दे सारी मैंने तुझे गाली दिया आगर ऐसा लगता है तो मैं नहीं बोल रही है। मैंने बहुत है ठीक है आप जाओ, मेरी आपसे कोई लडाई नहीं है। यही बोला था ना उसके बाद तुम वही पे थी और मेरी लाइफ पे कॉंटिनियू मैसी जाने लगे थे कि पनौडी जी की लाइब आउन हो गई है वहाँ आपको बुलाया जा रहा है मैं यहाँ आ गई थी ठीक है लाइफ पे उसके बाद मैं तो नीचे ही लाइफ पे बैठी थी मेरी तो में सोचो अगर मैं खुद आपको गाली देती तो मैं अपनी रियल आइडी से दोंगी ना शाइनी लाइड में से या मैं तीन चार आइडी में नाम की इस एक आइड में मंचरना इडाइड एक सद्राम की लाइड थी उन्हीं दें अगर मिरको आपको गाली दे थी नाजा में ओगी वह पी आपनी इसी आईडी से आपको गाली दूँगी या मेरा एक आर अचाउँन्दी दें बैक अ उससे दूगी है समझ रहे हो एँ? घए लिमा अगा तो अ कि तुम्हारे पास कुछ भी है ठीक है वो मुच्से गलती हुई थी मैने openly भूला हम स्य हुई थी मैं डिनाए नहीं करा ठीक है कि मेरे में में बना था या क्या था नहीं मुझ्ध्से हुई थी मैं उस चीज को यह दो एक में मुझे बोलने दो ठीक है देखो पुनम लाइब तुमारी लाइब पे वीडियो वाइरल हुई यह बात तुम मानती हो वीडियो दिखाने से पहले तुमने ये चीज बोली कि लाइव को सेर करो लाइव को सेर करो और वहाँ पे 1100 लोग आ गए उसके बाद वो मोहित मदान एड़ हुआ मोहित मदान तुम्हें रोक रहा था कि ऐसा मत करो ऐसा मत करो ठीक है लेकिन अब अब देखो तुमने निकाल दिया था ठीक है दिखाने से पहले मोहित मदान ने तुम्हें रोका होता तो कुछ वहाँ पे हो सकता रहा लेकिन तुमने दिखाई दिया था ठीक है तो नहीं सुनो पर नोड़ी जी में आपको ये भी बताती मोहिज जी आये थे मेरे brot पे उस time live चल ली थी मोहिज जी मेरेसे गुसा हुए मैं इना ही कहती हूऊ कि मुझसे नरह heroicus मोहिज जी मूखते हूँ वे दें लिगमी की video बं करो बं करो बं करो- मैं ओर मैं तुम्हें वही बोर रहा हूं कि मोहित मदान वहां प्याड हुए लेकिन उससे पहले तुमने खेला तो कर ही दिया था ना अपनी लाइब पे तुमने खिला कर दिया था अब मैं तुम्हें दो अप्शन्स देता हूं पुनम ठीक है या तो तुम सच बोलो कि वह लाइव तुमने किसने किसके कहने पर चलाई थी या तुमारी आइडी जाएगी दो अप्शन है तुमारे पास सुनो आपको मेरे आडी उड़ानी है उड़ा दो और मैं सच कह रही हूं मुझे मोहित जीस मेरे को किसी नहीं पूछना चाहरा हूं पनोडी भाई की तरब से क्या इसमें रेखा जैस्वाल मोहित मदान या किसी भी पार्टी का कोई हाथ था आपको फोर्स किया गया था कि नने बच्च्शों की कंप खाया गए आप अप उपाव ने बच्चों की किसी ने उत्षैा नहीं था ना Bिलकुल यह अपने बच्चों की कसम खा HOLY घर 007 sex की ने मुझे घाली दी क्यों सुरी बोलनी के बाध घुग मेरे को गुस्सा आया तब जाके हमने वीडियो वो जो ट्रांसजेंडर था उसने पुर्णम को गाली दी पिर भी वो मुझे गाली करी थी लैग में से पुछो वो चूपनी रही भीर मुझे निकल के आगी देखिए पनोडी जी देखिए किसी ने आज तक अपनी लाइफ पर मुझे गाली आदी बट उन्होंने अपनी और बोलंगे आपको कि मैं तो अपनी लाइफ पर यह कर सकती हो आपको और बात बटाओ तो मुझे जब पूझ जोसी अपनी इस बात की पूरी responsibility ले रही है कि वो वीडियो इन्हों ने लीक किया है तो अब आप क्या इनको माफ करती हो और इनके साथ सारी चीजे खतम करती हो और यह मानती हो कि मोहित मदान का और रेखा जैसवाल का इसमें हाथ नहीं है नहीं उनका हाथ है बिलकुल है लाइफ पर चल रही है तो मैं आपको जै बोले कि या कुछ भी बोलके हमेशा लाइफ लीव करती हो बट मैं कल इतना अपसेट हो गई थी कि मैंने वो आईडी देखी और इनकी जो लाइफ चल रही थी ना वहां पर वहां पर मेरी आईडी एंटर रही थी जिसमें शाइनी अंडर स्कोर लैक में और बाद में अंडर स्कोर और उसके इनको गाली आ रही थी तुम्हें मतलब कोई भी फेक आईडी गाली देगी तो तुम किसी का कुछ भी कर दोगे क्या यह इतनी मतलब परसनल चीजे होती है इतना तो आपको पता होना चाहिए ना आप बहुत लड़की हो ना तुम्हार को शयद भरत की बहुत की तुम्हार को शयद फ़रक नानी बड़ता क्योंकि तुम्हें पता होगा कि लाइव में मैं कभी इस तरीके से नहीं बैठती हूँ मेरी लाइव की तुम कोई रिकॉर्डिंग दिखाओ कि मैं लाइव में कभी बत्तमीजी करें या मैं ऐसे अपनी बॉड़ी दिखा रही हूँ लाइव में सर उसके बाद में मैंने इतना अपसेट थी आज भी वो उसकी वाइव लाइव चला कर आज भी इतना गंदा गंदा बोले जारी है बोले जारी है लोग मुझे शेयर कर रहे हैं कि वो फिर लाइव चला के लाइक में तुम्हें गाली बख रही है बताओ मैं क्या करूँ मैं तो उन्हों कि एमनद घम्कि आऊ टो आज की बाथ चलो मतलब डिफरंट है, बट अँ या एक मिन लाव में आता हूं लाई पे आता हूं लाई पे आता हूं लाई एक मिन रोग जाऊ